नवश्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश के करेंट MCQs को डिसकस करेंगे जो डिसम्मर के मंथ में न्यूज में थे अब इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ कि मैं इंस्टाग्राम और टेलिग्राम दोनों पे हूँ आप च सबसे पहले हम बढ़ते हैं अपने सवाल की तरफ और सवाल है कि हिंग वा केसर की खेती के लिए क्रिशी से संपनता योजना किस राजद्वारा प्रारम की गई हैं इसके options हैं सिक्किम हिमाचल प्रदेश तेलंगाना या मद्रप्रदेश तो इसका अंसर है B हिमाचल बारे में तो आपको सवाल से पता चली गया कि ये स्कीम जो है नाम है इसका क्रिशी से संपनता योजना इस स्कीम के तहत हिंग और सैफरन यानि केसर की बेसिकली इसकी खेती के लिए यहाँ पर ये योजना की शुरुवात करी गई थी अब इस योजना के लिए सरकार ने यहाँ पर 10 करोड रुपे का यहाँ प्राफधान भी रखा था और इंपोर्टेटली जब ये योजना लाई गई थी तो यहाँ पर एक इंस्टिट्यूट है जिसको बोलते हैं IHBT ठीक है इसको एंग्रेजी में फुल फॉर्म है इसका इंस्टिट्यूट ऑफ हेमालियन ब यहाँ पर very from the question हमको पता चल चुका था कि यहाँ पर यह scheme किन पर्टिकलर दो चीजों की केती के लिए है वो भी आपको यहाँ पर याद रखना चाहिए ठीक है चलिए moving on to the second question यहाँ सवाल है World Fisheries Day यानि विश्य मत्स दिवस इस celebrated on किस दिन celebrate किया जाता है सीधा सीधा अंसर इसका याद रखना है factual question है 21 November को World Fisheries Day या विश्य मत्स दिवस का यहाँ पर इसको celebrate किया जाता है ठीक है moving on to the next question सीधा सीधा सवाल फिर से है factual who has won the men's single title of the tennis competition of Orlando Open 2020 तो यहाँ पर एक Orlando Open होता है 2020 में जब यह Orlando Open हुआ सवाल है कि पुरिश singles में यानि men's single title है खताब किस ने जीता इसका अंसर है Brandon Nakashima अब इसके बारे में यहाँ पर और भी चीज़ आप याद रखेगा पूछ सकता है देखे men's singles का तो हमने देख लिया कि men's singles में यहाँ पर Brandon जो Nakashima है वो इसके winner थे United States को यह belong करते थे आप से country का नाम भी पूछ सकता है लेकिन importantly यह सवाल इसलिए important हो जाता है क्योंकि जो इसके runner अब थे उनका नाम था प्रजनेश गुनेशवरन अब आपने इनका नाम I am sure काफी सुना होगा क्योंकि प्रजनेश गुनेशवरन जो है यह Indian tennis player है ठीक है और काफी famous है इनफाक्ट आप देखेंगे तो इन्होंने दो जो ATP challenges होते हैं tennis के अंदर दो ATP challenges जीते हैं इनफाक्ट उनके पास आठ ITF titles भी है ठीक है ITF titles जीते हैं इनों singles में एक ITF title उनों doubles में भी जीता हुआ है ठीक है और सबसे बड़ी बात यह है right now he is currently the highest ranked Indian single player ठीक है सबसे अच्छी ranking सबसे जादा बड़ी ranking जो है इन ही की है प्रजनेज गुनिश्वरन जी की है और यह इंडिया को डेविस कप में भी represent कर जुके हैं और करते हैं ठीक है तो यह भी important इनके बारे में information है in fact मैं आपको बताओं कि 2018 में जो यहाँ पर ancient games मुवते जकाटा में उसमें इन्होंने य decided over the 15th G20 summit यानी पंदरवी जो जहाँ पर G20 की शेकर सम्मेलन हुआ है उसकी अध्यक्षता उसको प्रिसाइड इन में से किस देश ने किया है ओप्शन है ए जापान औस्ट्रेलिया यूए या साओधी अरेबिया इसका आंसर है साओधी अरेबिया अब देखिए यहाँ पर इसका तो theme है जो आपके exam में आ सकता है वो आपको याद रखना चाहिए realizing the opportunities of the 21st century for all ठीक है यह आपको जरूर से जरूर याद रखना है अब यह तो हमारा information हो गया 2020 के बारे में लेकिन मैं आपको अगर G20 के बारे में बताओं I am sure आप इसके बारे में जानते ही होंगे यहा पर आपको government के heads ठीक है government के head और साथ में आपको central banks जो होते है उन देशों के उनके governors इनका यहाँ पर यह body है जहाँ पर आपको इसमे 19 countries मिलेंगे plus आपको एक जो body मिलेगा that is European Union इस तरह से यह G20 form होता है 1999 में इसका यहाँ पर establishment हुआ था गयाद रखेगा और इसका objective क्या था कि जो policies हैं जो international financial stability को यानि international level पे financial stability लेके आएं ऐसी policies के बारे में discussion करना ठीक है इस तरह की बाते करना तो G20 का जो agenda था 2008 के बाद काफी expand हुआ ठीक है और यहाँ पर आप देखेंगे कई सारे entities government के heads हो गए ठीक है finance ministers हो गए foreign ministers हो गए think tanks यह सब का यहाँ पर क्या हो गया periodically इन क्या member देखेंगे मैं आपका wallet में बिताया 19 member तो यहाँ countries हैं साथ में एक यहाँ पर EU भी है अब EU जो है यह represent किया जाता है European Commission के द्वारा और साथ में जो Europe का Central Bank है European Central Bank ECB की तरह मैं लिख रहा हूँ इससे भी यहाँ पर इसका representation होता है ठीक है अब यह जो meeting थी G20 की यह 2009 साल तक यह यहाँ पर साल में दो बार होती थी लेकिन ठीक है मतलब in fact not दो दो बार अक्चली 2009 में दो बार हुई थी और 2010 में भी यहाँ पर यह meeting दो बार हुई थी twice हुई थी लेकिन उसके बाद November 2011 में जब यह meeting हुई थी आप को पता होगा Keynes में ठीक है उसके बाद से यह meeting annually होने लगी है ठीक है तो यह सारे information जो इसके बारे में आपको यहाँ इसके बारे में याद रहना चाहिए चलिए moving on to the next question काफी एक अच्छा और important question है मैं इसके बारे में आपको काफी details से बताने वाला हूँ सवाल यह है कि हाल में ही विज्ञानिकों ने भारत के किस राज यानि glowing mushrooms मिले हैं options हैं हिमाचल प्रदेश, B सिक्किम, C मेगाले या D अरनाचल प्रदेश, option है इसका answer है इसका मेगाले अब यहाँ पर मेगाले के जंगल हैं उन मेगाले के जंगलों में एक मिठा तो यहाँ पर जो मेगाले के जंगल हैं उन मेगाले के जंगलों में वैग् जादा important है कि आप पहचान लेज का नाम क्या है ठीक है मेघाले के स्थानिय लोग जो है इसे basically electric mushroom के नाम से जानते है very very important ठीक है तो मेघाले का जो आप देखेंगे जो पूर्वी तरफ है जो पस्चमी हिस्सा है वहाँ पर ये हरी रोशनी वाला basically ये green light यहाँ पर फेकता है ठ यह word आपने सुना होगा काफी जादा काफी famous word ही है इसको बोलते हैं बतलब bioluminescent है यह चमकता है ठीक है इस word से इसको यहाँ पर जानते है नौर्थ इस्ट में mushroom से जोड़ा एक project चलाया जाता है ठीक है इस दौरान जो है basically इस project के दौरान 600 और ऐसी प्रजातिया मिली है ज खासी hills basically यहाँ पर आप देखने को मिलेगा खासी hills में आपको यह देखने को यहाँ उन्हाँ आये मिला है ठीक है एक ज़रना है वहाँ पर ज़रने के पास इसको देखा गया था अब इसके बाद आप देखिये तो पष्शमी जन्तिया George हें जिला है वहाँ पर भी यह मिले है ठीक है इसे आम भाशा में हम लोग जैसे मैंने बताया बायो लूमिनेसेंट मश्रूम के नाम से भी जान रहे हैं एक्सपर्ट जो हैं इस पर यहां पर कहते हैं कि यह जो लूमिनेसेंट वाला मश्रूम है इस तरह यहां एक बहुत ही खास तरीके का एंजाइम होता है ठीक है जिसको हम लोग बोलते हैं लिूसी फिरेज ठीक है यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है लिूसी फिरेज यह यहां पर एंजाइम इसमें मिलता है जिसकी वजह से यहां पर होता क्या है कि यह ऑक्सीजन से मिलने के बा आगे बढ़ते हैं सवाल है which of the following speeches of the president have been compiled in the voice of democracy and the republican ethic part 3 कहाँ पर ये speech जो है president की मतब which of the following speeches of the president इसको compile कर दिया गया आंसर है रामनात कोबन जी ठीक है तो यहाँ पर सवाल क्या था सवाल सिंपल है कि लोक्तम्त के स्वर और the republican ethic भाग 3 में निम्न में से किसके भाषणों को यहा पुड़ा यहाँ पर क्या कर दिया गया है उसको संकिलिक compile कर दिया गया है ठीक है तो सीधा answer question था नॉम्बर 2020 को यहाँ पर जो हमारे defense minister राजनास सिंग जी उन्होंने compilation को release किया था जिसमें कुछ select select choose करी हुई speeches थी प्रेजिद्ट रामनात कोबन जी की ठीक है और उसका ना सवाल यह बहुत अच्छा है अब देखिए after the recognize of Indian regional navigation satellite system IRNSS यानि भारती छेत्री navigation satellite system IRNSS को अंतरराष्ट्री समुद्री संगठन यानि Indian maritime organization द्वारा मानिता प्राप्त होने के बाद भारत स्वधंत्र छेत्री navigation उपग्रह रखने वाले देशों में में किस स्थान पर रहा ठ इंडिया यहां पर रहा था अब इसकी बारे में हम लोग जानकारी कर लेते हैं देखे जो IRNSS है इसको हम लोग एक operational नाम से जानते हैं बहुत famous है जिसको हम लोग बोलते है नाविक ठीक है आई होप आपने इसके बारे में सुनाई होगा ठीक है नाविक के नाम से बोलते है इसको recognize किया गया है Indian International Maritime Organization IMO में और भारत यहां पर चौथा देज बन गया है इस world में to have its independent regional navigation satellite ठीक है भारत का यहां पर खुद का एक independent navigation satellite है जो basically भारत के areas में यहां पर क्या करेगा region को पूरा यहां पर एक तरह से क्या करने वाला है उसको navigate करने वाला है ठीक है तो यह जो ह इंडिया का area cover करेगा साथ में इंडिया के राउन जो 1500 km का जो area है ठीक है उसको भी यहां पर यह क्या करेगा fully cover करने वाला है यह यहां एक बहुत ही important चीज है तो apart from इंडिया इसके लबाद तीन और countries है जिसको है United States, Russia और China जिनका यह are also recognized जिनका यहां basically recognition है satellite system ठीक है ठीक है 1st December यहां पर इसको World AIDS Day के रूप में मनाया जाता है World AIDS Day is celebrated all over the world on 1st December इस साल का जो theme है जो आपकी exam perspective से काफी important है एक तोर date important हो गई दूसरा इसका theme है global solidarity shared responsibility ठीक है वैश्विक एक जुत्ता साझा जिम्मेदारिया ठीक है याद रखिएगा इस चीज को moving on to the next question question number 9 on which day international slavery abolition day is celebrated all over the world संपूर विश में अंतराष्ट्रे दासता अन्मूलन दिवस को किस दिन मनाया जाता है answer है 2 December ठीक है 2 December को मनाया जाता है अब आपको पता ही होगा देखे 2 December 2020 को यहाँ पर यह particular दिवस जो है इसको celebrate करते हैं और in fact 2 December 1949 को संयोत राज United States के जो जहाँ पर महासभा है महासभा ने व्यक्तियों की तसकरी बेसिंगली जिसको बोलते हैं हम लोग ठीक है जो यहाँ पर एक English का टाम आता है trafficking of persons ठीक है तो उनके trafficking के लिए तसकरी और exploitation जो होता है prostitution उनको यहाँ पर क्या करने के लिए end करने के लिए यह particular अगर यहाँ international slavery abolition day celebrate करना start कर दिया था ठीक है चलिए moving on to the next question question number 10 की बात करते हैं सवाल यहाँ पर यह है कि हाल में ही केंद सरकार द्वारा किस bank के साथ लक्षमी विलास bank limited को विलाय किया जाने की योजना मन्जूरी दी गही है देखिए काफी important सवाल है इसके बारे में आपक बारी अच्छे से होनी चाहिए मैं आपको थोड़ा detail में इसके बारे मताता हूं इसका answer देख लेते हैं सीदे सीदे DBS bank India limited इसका उत्तर है अब यहाँ पर exactly पूछ क्या रहा है देखिए उससे पहले सीदे सवाल यह है कि central government ने किस bank को यहाँ पर मतलब यह लक्षमी विलास bank इसको किस bank के साथ merge कर दिया तो देखिए merger तो आप समझते ही होंगे यहाँ जब दो banks को यहाँ क्या करते एक bank का जब बहुत ज़्यादा यहाँ पर किसी तरह से मान लीजिए NPA बहुत rise हो गया है या फिर वो bank पॉपर function नहीं कर रहा है तो उसको दूसरे bank के साथ merge करने की यहाँ पर प्रक्रिया जो है वो चलती है कई सारे ऐसे banks है आपने सुना होगा बहुत सारे banks merge हुए है तो यहाँ पर अभी recently लक्ष्मी विलास bank को किस bank के साथ merge किया है वो है DBS bank India Limited यही सवाल पूशा गया है recently the central government has approved the plan to merge लक्ष्मी विलास bank with which bank अब यह तो ठीक है आपको आ मंजूरी देती है अब इसके अलावा सरकार ने जो जमा करता के लिए bank से निकासी की जो सीमा थी जो यहाँ पर लगा दिया गया था कि 25,000 रुपे से ज़्यादा आप नहीं निकालेंगे ठीक है वो सीमा भी यहाँ पर खतम कर दी है after this particular merger जैसे यह merger हुआ उसके बाद यह ज 30 दिन तक इस तरह की यह चीज करने को बोली थी 30 देश की रोक लगा दी थी सरा दी थी ठीक है तो यहाँ पर जो भी जमा करता थे वो 25,000 रुपे से जादा की निकासी नहीं कर पाते थे ठीक है तो यहाँ यह पर्टिकलर चीज है इसके साथ ही जो रिजर्ब बैंक ने company जो बैंक इंडिया लिमिटेड है उसके अंदर यहाँ पर विलाय करने की यूजने का मसौधा जो है वो पब्लिक किया था ठीक है और डाट वस वे बैक इन दी मन्त आफ नमेंबर ओनली ठीक है तो यह चीज याद रखेगा यह आपर चली आगे बढ़ते हैं यह भी एक बहुत important सवाल है for which of the following purposes Sentinel-6 Michael Frelich satellite has been launched via SpaceX Falcon 9 rocket अब देखें यहाँ पर सवाल किये है कि यह जो particular satellite है इसको यहाँ लाँच किया गया है वाया SpaceX Falcon 9 rocket तो यह किस परपस के लिए है option है इसका monitoring of water level of oceans अब मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा detail है बता जाता हूँ यही पर आपको सारी ची company है aerospace company है जिसका नाम है SpaceX SpaceX आपने सुना होगा यह Elon Musk की company है और यहाँ पर SpaceX का एक बहुती famous rocket है जिसको बोलते हैं Falcon 9 rocket के थूँ यहाँ पर एक satellite को launch किया गया है जिसको बोलते हैं लोग Sentinel-6 Michael Frelich satellite इस satellite का objective है कि जो water level के ocean है उसके water level को यहाँ monitor करना तो यह पूरा यहाँ पर project है जिसके बारे में आपको सारी information इसी जगा मिल गई है ठीक है इसको आप read कर सकते हैं बहुती simple है चलिए moving on to the next question who among the following has been elected as a new independent chairman of the international cricket council तो ICC का जहाँ पर एक नया chairman जो independent chairman किसे चूज किया गया है Greg Barclay अब मैं आपको उनके बारे बता हूँ तो यह जो Greg Barclay है यह New Zealand cricket जो New Zealand cricket board ह उनके यहाँ पर चीफ थे Greg Barclay इनको अभी डिसेंटी यहाँ पर ICC का नया chairman चुर लिया गया है इन्होंने in fact इम्रान खौदा जो सिंगापूर के थे उनको यहाँ पर हरा दिया था ठीक है अब now ही इस Greg Barclay जो है वो international cricket council के चेर्मान इंडिपेंडिन चेर्मान इस वक्त हो बहुत आप इनके बारे में जानते भी होंगे सोना भी होगा ठीक है तो यह आर्जंटीना के फुट्बॉलर थे डियोगो मारडोना जिनकी साथ साल की एज पर अभी यहाँ पर मृत्यू हो कोई टैथ हो गई है आर्जंटीना के लिए आर्जंटीना ने बेसिकली 1986 में वर् एज फिक्स कर दी है क्रिकेटर्स की टू प्ले इंडी इंटरनाशनल फिकेट तो बताना है आपको कि वो कितनी एज फिक्स करी गई है बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है मेरे एसाब से इसका आंसर है 15 यह पंदरा साल की यहाँ पर एक लिमिट लगा दी है हाल में ही अंत इसका प्लेयर को अलावड नहीं किया जाएगा तो पार्टेसिपेट यहाँ पर एक वो कब से कब तक यहाँ पर एक वर्ल्ड हेरिटेज वीक जो है विश्य विरासत सब्ता जो है वो कब से कब तक दक गया था आंसर इसका 19 से 25 सितंबर के बीच में अब मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताऊं अगर देखे वर्ल्ड हेरिटेज वीक जो है 2020 इसका सेलिबरेशन मैं आपको बताया 19 से 25 नॉवंबर 2020 और इन फैक्ट ये हर साल एवरी येर यूनेसको इसको सेलिबरेट करता है ठीक है ये जो विश्व धरावर सब्ता है इसको आप देखे कि ये मुकेता स्कूल और जो कॉलेज के छातर ह है उनके द्वारा लोगों को basically cultural हमको हमारा जो हेरिटेज है उसके importance के बारे में बताने के लिए यहाँ पर ये एक particular जो जागरुकता जगाने के लिए यहाँ पर इस इन दिनों यहाँ पर इसको celebrate किया गया तो importantly यहाँ पर क्या किनको target किया गया था कि जो school के बच्चे है जो यहाँ college के बच्चे है उनको अपना culture के बारे में आप बताने के लिए उनको aware करने के लिए यहाँ यह particular week जो है वो celebrate किया गया था ठीक है चलिए moving on to the next question which of the following education institution of India has got the best ranking in QS Asia University Rankings 2020 काफी famous rankings होती ह है ठीक है कौन सी यहाँ पर QS जो Asia University Rankings 2020 में भारत के किस education institution को सबसे best ranking प्राप्ट हुई है ठीक है तो all over कई सारी इसमे यहाँ पर आता है ranking लेकिन यहाँ पर सिर्फ भारत की उस university के बारे पूछ रहा है जिसका सबसे best performance है तो answer इसका IAT Bombay अब इसके बारे में सारा detailing देख ल जिसमें आप देखेंगे only 8 universities है ठीक है जो top 100 में यहाँ पर आप आई है ठीक है यह बहुत ही एक हमारे लिए अच्छी बात नहीं है और हमारे education institution होने चाहिए जो यहाँ पर top 100 के अंदर भी IAT top 100 की बात हो रही है अब इसमें देखें IAT Bombay है जिसको यहाँ 37th position मिली है IAT Delhi को 47th position मिला IAT Madras was in 56th followed by IAS Indian Institute of Science 56th IAT Khadagpur को एक अतरवा इंस्टान University of Delhi को यहाँ पर 71st IAT कानपूर भी यहाँ पर देखें University of Delhi से पीछे था 72nd rank और यहाँ पर JNU की बात करें तो it was on 81st ranking और यहाँ National University of Singapore जाया उसने इस पूरी ही rankings को यहाँ पर top किया था तो आपके लिए एक य overall ranking में contract किया था तो यहाँ पर National University of Singapore वो याद रखिएगा और भारत की बात करी गई तो IAT Bombay याद रखिएगा ठीक है चलिए question number 17 वड़ते हैं who among the falling has been appointed as the first Chief Executive Officer CEO of the WHO Foundation तो WHO Foundation के यहाँ पर किसको पहला Chief Executive Officer appointment किया है अनुल सोनी जी इनको यहाँ पर यह appointment कर दिया गया है ठीक है अब देखे इसके बारे में सीधा सीधा है अनुल सोनी काफी आप जानते होंगे यह एक Indian bond है यानी इनकी पैदाईश इंदु वड़ते हैं question number 18 की तरफ अब यहाँ पर नेपाल और चाइना ने आपने रिसेंटली सुना होगा इन दोनों देशों ने यहाँ पर पैक्ट किया था कि वो लोग Mount Everest की हाचाई को दुबारा यहाँ पर नापेंगे तो अभी यहाँ पर सवाल यह है कि नेपाल और चीन ने मि कर दुनिया की सबसे उची चोटी Mount Everest की नई उचाई कितनी बताई है इसका answer है 8848.86 meter तो आप समझ सकते हैं कितना यहाँ पर minute जो है वो इसका increment देखने को मिला है ठीक है नेपाल और चाइना ने jointly यहाँ पर यह 86 cm की बताई है कि 86 cm हिमालेज जो है वो उनकी height बढ़ गई तो और जब यह दो प्लेट का यहाँ पर टकराव होगा तो definite सी बात है कि यहाँ जब टकराव होगा दोरों तरफ जमीन टकराएंगी तो यह जमीन ऊपर उठने लग जाती है ठीक है जिसकी वजह से यहाँ पर हिमाले का formation हो गया है तो हिमाले का formation का reason आपको geography पढ़ाई होगा ठीक है इसको हम लोग बोलते हैं continent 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 जो divergent plates होती है जो आती है दो plates स्वरी convergent plates converge कर रही है दो plates यहाँ continent और continent की दो plates है एक continent Europe हो गया और एक continent Asia हो गया इन दोनों की plates जब यहाँ पर converge करेंगी तो basically यहाँ पर हिमाले का formation देखने को मिल रहा है ठीक है चलिए आगे बढ़ते है Recently यहाँ पर climate change performance index 2021 का release किया गया था किस country को यहाँ पर top position मिली है इसमें answer है Sweden अब देखें यह उपर के तीन country आपने देखे ही होंगे Norway, Finland, Sweden एकदम पड़ोसी पड़ोसी देश हैं काफी अच्छा यह चोटे चोटे देश हैं बहुत अच्छा performance रहता है इनका climate की बात करेंग Climate change performance index 2021 किया गया कौन रिलीस करता है जॉइंटली बाइ जर्मन वाच न्यूकलाइट इंस्टिटूट अड क्लाइमिट एक्शन नेटवर्क ठीक है Sweden ने बता दिया कि इसको टॉप किया है लेकिन Sweden ना देखे is ranked 4 in this index due to top 3 vaccines being placed in which India has been ranked 10 ठीक है तो यह एक important information आपके लिए है चल corruption day international level पर कब celebrate किया जाता है answer is 9th December ये भी काफी important सवाल है 9 December को मनाया जाता है इस बार का जो theme था वो याद रखेगा that is recover with integrity ये आप से सवाल पूचा जाता है कि इस बार का जो theme है उसका theme क्या था ठीक है चले question number 21 की तरह बढ़ते है सवाल है what is the main theme of 16th प्रवासी भारती दिव conference to be held on January 9, 2021 तो यहाँ पर आप देखे जो ये January now 2021 को यहाँ पर ये already हो चुका है तो इसका theme क्या था, theme था इसका contribution to self-reliant India इस theme का ये आपको याद रखना है आपके exam पूछ सकता है कि इस बार 2021 में जो NRI Day हुआ है उसका theme क्या है तो आपको याद होना चाहिए that is contribution to self-reliant या आप ये जो प्रवासी भारती दिवस है ये समागम है ये हर साल every year होता है different different शेहरों में और 2003 से लगातार इसको यहाँ celebrate किया जा रहा है COVID-19 की situation आपके पता है कि इसकी वज़े से बहुत सारी चीज़े यहाँ पर suspend करी गई है और इसी वज़े से यहाँ पर ये जो 16-16 प्रवासी भारती दिवस था इसको अब यहाँ पर 9 जनवरी 2021 को एक virtual format में held किया गया था ठीक है प्रवासी भारती दिवस conference जो है ये एक flagship event है government of India का हरसपार इसको मनाती है government of India ताकि वो अपने जो भार देशों में लोग रह रहे हैं उनसे connect कर सके जो उनका बाहर डायस पोरा रह रहा है उससे connect किया जा सके इस बार का जो प्रवासी भारती दिवस 2020 का उसका theme था contribution to self-reliant India तो एक चीज़ आप notice करिए यहाँ भी self-reli ठीक है चलिए बांगलदेश has entered its first preferential trade agreement in which country तो यह PTA जहाँ sign हुआ है preferential trade agreement sign हुआ है in with which country यहाँ पर भूतान के साथ यह इसको sign किया है मैं आपको बता दू भूतान पहला देश था जिसने बांगलदेश को recognize किया था as a country ठीक है तो यहाँ पर यह agreement sign हुआ देखे बांगलद देश has entered into its first preferential trade agreement with भूतान so that both countries यहाँ पर क्या कर सकें can import duty-free imports of many other goods right बांगलदेश के यह commerce minister थे टीपू मुंशी और भूतान के जो economic affairs minister है लया नापो लोकनाथ शर्मा जी इन्होंने है agreement sign किया था धाका में और in fact 50 years of diplomatic relations जो है वो दोनों देश के बीच में पूरे हुए थे भूटान पहला देश था जिसने इसको recognize किया था और इसके बाद यहाँ भूटान है as per the preferential trade agreement भूटान will be able to import 100 items of Bangladesh without customs यह basically यहाँ पर एक advantage यहाँ देखने को मिलने वाला है ठीक है तो यह चीज़ जरू जा दखिएगा काफी important है यह दो agreement हुआ है बंगलदेश में किया यह country यह भूटान का जो answer है बहुत important है हिंदी में आप इसको यहाँ पर पढ़ सकते हैं रीड कर सकते हैं moving on to the next question which Indian female footballer बहुत important है स्कॉप स्टार लगा लिजे एक तो woman का है यहाँ पर question है female का उपर question है और दूसरा sports की field से है तो question किया है कि which Indian female footballer became the first Indian female footballer to score a goal in the professional football league अब यहाँ यहाँ पर एक professional football league चल रही है उसमें यहाँ पर किस Indian female footballer ने अपना पहला गोल यहाँ किया है answer है इसका बाला देवी ठीक है अब मैं आपको थोड़ा सा इसके बारें बता देता हूँ यहाँ पर क्या चल रहा है देकि बाला देवी जो है वो पहली first Indian woman footballer हो गई है जिन्हों बाला देवी प्रोफेशनल football league यहाँ पर यह लीग यूरोप की लीग है ठीक है एक ही important है और in fact यूरोप की football league में Rangers FC की तरफ से खेलते हैं बाला देवी ने यहाँ पर जो Motherwell FC है उनके against अपने career का first goal यहाँ पर किया था तो Motherwell FC और इधर यह Rangers FC इनके बीचे match चल रहा था Rangers FC क के लिए बाला देवी जी खेलती है ठीक है औरों ने अपने career का पहला goal दागा है मैं कई बार इसको repeat कर रहा हूं क्योंकि मुझे सापसे यह बहुत ही important question है आपसे exam में definitely पूछा जाता है ठीक है चलिए armed forces flag day is celebrated on which of the following days यहाँ पर answer है 7th December सिधा-शिधा question सिधा-शिधा answer इसमे अपनी कुर्बानी दीदी उनके लिए यहां पर यह particular day यहां celebrate किया जाता है तो those in uniform bravely fought the enemies on the borders of the country to protect the honor of the country and has given up everything उनके यहां basically उनके लिए यह armed forces flag day का celebration किया जाता है who has been declared the winner of the United Nations investment promotion award for the year 2020 by the United Nations UNGTAT अब देखें UNGTAT आपने सुना होगा ठीक है UNGTAT क्या होता है United Nations का जो basically यहां पर क्या है जो यहां पर conference है on trade and development UNGTAT का full form ही होता है United Nations conference on trade and development ठीक है तो यहां है कि किसको declare किया गया है winner of the United Nations investment promotion award for the year 2020 answer है invest in India को बहुत ही जादा important question है मेरे साब से इसको very very important भी लिख सकते है ठीक है बहुत जादा important question है अब देखें United Nations UNGTAT basically इन्होंने announce किया था Invest India National Investment Promotion Agency of India जिसको भूते है NIPI ठीक है as the winner of United Nations investment promotion award for the year 2020 यह award ceremony 7 December को हुई थी at the UNGTAT के headquarters पे जो जनिवा में है ठीक है UNGTAT के बारे में आपको बताऊं तो यह 1964 में form हुआ था एक permanent intergovernmental body है यह ठीक है UNGTAT जो है जैसा कि नाम के आगे United Nations लिखाई हुआ है तो यह पार्ट है United Nations Secretariat का जो basically trade में deal करते हैं ठीक है जो developmental issues पे बात करते हैं उनको लेकर यहां प outstanding achievements and the best practices of the investment promotion agencies जो investment promotion agencies है IPAs उनके यहां पर best practices को यहां पर यह बता रहा है ठीक है तो I hope यह चीज़ आप के आप क्लियर होगी हिंदी का इसका version आप इसको यहां पर read कर सकते हैं चलिए which railway station in उत्तरपदेश has been named after मा भारती मा बराही देवी धाम railway station तो किस railway station जो उत्तरपदेश के अंदर है उसको यहां पर यह इस particular नाम से मा बराही देवी धाम railway station के नाम से रखतिया गया है इसका सीधा सीधा आंसर यहां पर आप देख रहे हैं दान्दूपूर railway station ए ऑप्शन है ठीक है अब इसके बारे मैं आपको बताओं तो देखे एक यहां पर प्रतापगड़ और प्रतापगड़ और बादशापूर इन दोनों के बीच में यहां पर एक जगह पड़ती है इसको अमदब एक station पड़ता है ठीक है और यह station के नाम देखे मैं आपको पता आ जाता हूँ दान्दूपूर railway station है यह situated है प्रतापगड़ बादशापूर के बीच में और जो कोश्चन है सीदे चीदे कोश्चन आएगा यही इसका अंसर आपको टिकमा करके चले आना है ठीक है चलिए फिक्की के नए प्रसेडट को कौन इलेक्ट हुआ है फिक्की का भूलवा आप देखी अपने federation of Indian commerce and industry तो इसका यहां पर जो नए चूज हुए है याद रखेगा इलेक्शन होता है तो इनको इलेक्ट किया गया है उदाशंकर जी को as the new president of the फिक्की तो उदाशंकर as I already said has been named as the president of the federation of Indian chambers of commerce and industry for the year 2021 and he is going to succeed whom संगीता रेडी संगीता रेडी अपितलिया फिक्की की चेरमेन थी उनको यहां पर यह overcome, overtake करने वाले हैं, succeed करने वाले हैं ठीक है चली आगे बरते हैं, अब यहां बात करने वाले एक और अच्छा important question है, economic के field से आ रहा है and मैं आपको यहां पर LAF के बारे में जरूर बताना चाहूंगा देखे, हुआ क्या है कि monetary policy of the RBI की monetary policy committee है, उन्होंने recently अपना monetary policy statement 2021 का यहां पर निगाला, ठीक है, उसके एसाब से कित यहां आपको देखने को नहीं मिला हुआ है, ठीक है, यह काफी important information आपको दे रहा हूँ, तो एक मैं आपको बता दूँ कि यह जो मौदरिक नीती आई है, ठीक है, जो आप देखें, उस में अंदर इस मौदरिक नीती में, चल निधी समायोजन सुविधा, जिसको बोलते है liquidity adjustment facility, इसके अंदर जो repo दर में, कोई परिवर्तर नहीं किया गया, और यह 4% पे लगतार बरकरार है, तो LAF actually है क्या, what is this liquidity adjustment facility, तो देखें, ये एक तरह का tool है, एक monetary policy का, ये मैं कह सकता हूँ, tool है, जिसके तहर बैक of India है, वो banks को allow करता है, कि वो पैसे borrow कर सकते है, through a repurchase option, ज इसके through जहाँ पर banks borrow कर सकते है, to make loans to the Arby, through the repo, you know, these reverse repo agreements, तो ये basically यहाँ पर LAF होता है, इसको भी आप याद रखेंगा, चलिए, recently यहाँ पर एक बहुत ही important spacecraft है, जिसका नाम है Hayabusa 2, नाम से पता चल जाएगा, किस कौन से country इसको launch कर सकता है, लेकिन काफी confusing देश भी याँ दिये हुए है, Hayabusa 2 spacecraft has returned by collecting soil samples from the asteroid Rayogu, it was the mission of which of the falling countries, तो यहाँ पर देखें, दो चार information, एक तो पहले answer देख लेते हैं, जापान, तो जापान का ये mission था Hayabusa 2, ठीक है, ये spacecraft है, Hayabusa 2, जो basically भेजा गया था है, एक asteroid है, इसका नाम है Rayogu, भेजा गया था, ठीक है, वहाँ पर जाके वो उसके soils के samples लेके आया है, ये particular mission जापान का है, यही इसके बारे में आपको information याद रखनी है, तो Hayabusa 2 जो है, ये project है, जो operate करता है, JAXA, that is, जापान की space agency, इस mission को चलाती है, ठीक है, Hayabusa 2 किस country का है, एससे कॉशन आ सकता है, आपको जादोना चाही, that is, Japan, चलिए, Who among the following has been announced to be the global teacher award 2020, किसको यहाँ पर ये global teacher award 2020 का मिला है, answer है, रंजी सिंग दिसाले, ठीक है, अब इनके बारे में थोड़ा देख लेते हैं, simple सा है, एक Indian village teacher, इनका नाम है रंजी सिंग दिसाले, he has changed the life, you know, of बहुत सारे जंग बच्चों का life, girls का type, इनो ने चेंज कर दिया, आट इंडियाज जिला परिशत प्राइमरी स्कूल प्रतावेधी, प्रतावेधी सोलपुर महराष्ट में, was chosen as the winner of the global teacher award 2020 in partnership with UNESCO, तो basically इनों ने क्या किया, कि जो यह यहाँ पर area बताया जा रहा है, सोलपुर महराष्ट का, वहाँ पर इनोंने इन यंग girls की life को एक्दम चें Recently यहाँ पर 12th BRICS Summit 2020 की हुई थी, was organized through video conferencing की तुरू हुई थी, which of the following country ने यहाँ पर इस summit को precise किया था, answer है C, that is Russia, अब मैं आपको इसके बारे में बताऊं, यह तो 2020 के बारे में हो गया, इसका पहले theme यह देख लीजेगा, theme आपसे पूछ सकता है, theme है, global stability, shared security and innovative growth, यह इसका बात यह है कि यह BRICS के बारे में अगर हम बात करें, तो इसका थोड़ा से backdrop हमको याद, अगर आपको दिलाऊं, तो BRICS basically कब बना था, BRICS बना था 2006 में, ठीक है, और मैं आपको पताऊं जब यह बना था, तो basically यहाँ पर Brazil, Russia, India और China ही थे, South Africa ने बाद में इसको जोइन किय तब यह BRICS हो गया, और इसका आपको जो headquarter है, you will find it in Shanghai, ठीक है, Shanghai में आपको इसका headquarter मिल जाएगा, 2006 इसका establishment है, इतना आप ज़रू जाद रखिएगा, चालिए, आगे बढ़ते हैं, question number 32 की तरह बढ़ते हैं, in which of the following states, the new species of babbler bird, नई species, babbler bird की नई species है, puff-throated babbler, यह कहा पर मिली है, first time कहां पर मिली है, किस state पर यह मिली है, answer है इसका राजस्थान, ए राजस्थान, अब इसके बारे में थोड़ा सा information अमनों बताते हैं, तो एक नई species of babbler bird है, जिसको discover किया गया है, राजस्थान से, ठीक है, यहाँ जो discovery हुई है, discovery आप देखेंगे, तो यह उ spell करना है, लेकिन यह नाम spelling आप जरूर पहचाहिएगा, आपको अगर objective में आ गया है, तो आप इसको लगा सकें, at least freelance में, importantly उदयपूर के अंदर हुए, यह यह आदर किया, यह discovery has been done in उदयपूर, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर एक और बहुती important question economic के field से आ र aggregator framework क्या है, all these things है क्या, तो basically यहाँ पर क्या हुआ है, इसके बारे में जान लेते हैं, देखे, यहाँ पर क्या है, पहला information में आपको बता दूँ, कि यहाँ पर देखे, इंडसिंग बैंक जो है, वो पहला bank हो गया है, to go live, एक तो याद रखते का, live, अभी समझ मैंद आग प्रवाइड करनी है, तो वो उसको यहाँ पर उसको प्रवाइड करने के लिए, इंडसिंग बैंक जो है, वो live, पहला bank हो गया है, जो live जाएगा, इंडसिंग बैंक, first bank है country के अंदर, to do so, अब यह काम जो इंडसिंग करने जा रहा है, यह to go live, यह basically किसके अंदर करेगा, यह करेगा account aggregator framework के अंदर, RBI का account aggregator framework है, उसके अंदर करेगा, अब यहाँ पर यह होता क्या है, account aggregator framework, देखिएगा, account aggregator framework जो basically है न, यह इसको सबसे पहले RBI ने announce किया था, और यह एक तरिकी का directives है, जो basically 2016 से ही चल रही है, तो उसमें क्या होता है, कि जो customers हैं, ठीक है, customers, उनको enable कर सकता है, कि वो जो benefits हैं, जैसे statements का view करना, कितने पैसे हैं आपके account में, deposits को track करना, कोई अगर investment आप प्लान कर रहे हैं, उस investment को यहाँ पर देखना, उसके अलाबा जो credit cards की उपर जो आपको offers मिलते हैं, वो भी सब चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, तो इसके अंतर जहाँ पर क्या होगा, एक तरीके से जितनी भी information यहाँ पर होती है, यह एक ऐसा initiative है, जिसके तहत यहाँ पर RBI करता है, यह individual की जो भी यहाँ पर information है, उसको यहाँ collect कर लेता है, ठीके, अब होगा क्या से, customers क्या कर सकते हैं, customers can now basically avail बहुत सारे benefits, जैसे मैं आप आपको बताया, account का statement देखना, tracks को, deposits को track करना, एक single window के सारे काम हो जाएंगे, investments plan कर लेना, insurance क्यूपर, PPF हो गया, इस सब चीज़े जो है, plan हो सकती है, तो as FIP, यह जो indecent bank बन चुका है, अब यह क्या करेगा, यह सारी जो financial information है, वो इसको share कर देगा account aggregator ecosystem पे, मतलब यहाँ यह है, account aggregator, जो हमारा ecosystem है, इसका मतलब यह है, कि अब दुबारा, एक बार यहाँ सारा data store हो जाएगा, तो दुबारा, जब कोई यहाँ पर, जो चीज़ें, जैसे for example, अगर आप कुछ भी यहाँ पर लेने काए, loan लेने काए, कुछ भी लेने काए, तो वहाँ से सारा data जो ह है, आपका ले लिया जाएगा, ठीक है, तो यहाँ यह चीज़ है, तो इंडेसियन बैंक इस सेंस में यहाँ पर यह पहला बैंक हो गया है, जो live चला जाएगा, और financial information जो है, वो provide करेगा, यह एक काफी important step है, चलिए, आँगे बढ़ते हैं, India has jointly organized IACE hackathon with which country, तो यहाँ पर I'm sure आपने इसके बारे में सुना होगा, फुल फॉर्म पढ़ लेंगे, इसका फुल फॉर्म जान लेंगे, तो आपको इसको याद करने में इतनी दिक्कत नहीं होगी, देखिए, IACE जो है, यह है, इंडिया औस्ट्रेलिया circular economy hackathon, तो यहाँ पर definitely IACE जो है, वो इंडिया ने औ option number B is correct, अब इसके बारे में आपको थोड़ा से information दूख काफी important है, यहाँ पर क्या है देखिए, यहाँ पर अटल innovation mission ने organize किया था, दो दिन का एक इंडिया औस्ट्रेलिया circular hackathon, ठीक है, जिसको लोग बोल रहे है, IACE, ठीक है, यह एक association था, जो common wealth scientific and industrial organization के थुरू, यहाँ प students को, जो students है, ठीक है, जो startups है, इनको क्या कर रहे है, इनको enable कर रहे है, ठीक है, इनको यहाँ पर काफी तरह से आप power दे रहे है, to enable these students, these startups, यह जो MSMEs हैं, दोनों ही nations की, ताकि वो innovative solutions लेके आ सके, काफी innovative solutions काई के लिए, ताकि हम circular economic को यहाँ पर क्या कर सके, बहुत अच्छ ठीक है, यह सब चीजें यहाँ पर कर सकते है, तो basically IAS का जो aim है, वो क्या है, कि वो accelerate करना चाहता है development, किसका, ऐसे young और promising students का, ठीक है, ऐसे young और promising startups का, ऐसे young और promising MSMEs का, जो basically sustainable future की तरफ काम करना चाहते है, ठीक है, उसके लिए यहाँ पर यह support देखने को मिलेगा, ठीक है, तो यह काफी important था, इसको याद रखेगा, चलिए, in which of the following states, अगर international trade center has been established, answer है A. Assam, अब यह अगर international trade system के बारे में, यहाँ देख लेते हैं, Assam के जी शीफ मिनिस्टर है, सोनोवाल जी, उन्होंने यहाँ पर एक foundation stone ले किया, एक नीव रखा, किसका, अगर international trade center का जगह है, गोला घाट, काहे के लिए किया यह चीज, ताकि business, जो potential है, किसानों का, और जो entrepreneurs का, उसको यहाँ पर क्या कर सके, promote कर सके, ठीक है, with the agarwood plantations and the businesses in the state, इस तरह से आप देखेंगे, this trade center जो है, वो पहला first of its kind हो जाएगा, इस state को, ठीक है, यह काफी, काफी, काफी important चीज है, इसको आप जरूर याद रखेगा, I think इसको आप स्टार कर सकते हैं, इस question को, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ सवाल है, who has been chosen as the times person of the year, हर साल यह होता है, times person of the year, 2020 का किसको चूश किया गए, यहाँ पर दो लोगों को चूश किया गए, यहाँ रखेगा, जो president है, US क जो बाइडन उनको, और जो vice है, that is Kamala Harris जी, उनको भी यहाँ पर times person of the year, चूश किया गया, तो times magazine has named newly elected US president, जो बाइडन, and vice president Kamala Harris, as the president of the year, of the year 2020, I hope यह आपको याद रखेगा, चलिए, 37th question कि तरह बढ़ते हैं, Asia Cup 2021 कहां कौन से country मोने वाला है, answer है, श्रिलंका, तो श्रिलंक इस बाद 2021 का जो Asia Cup है, उसको health hold करने वाला है, 38th की तरह बढ़ते हैं, एक mobile application है, जिसका नाम है, मेरा COVID केंदर, यह किस state ने यहाँ पर launch किया है, किस chief minister को launch किया है, तो यह उत्तर प्रदेश की सरकार जो है, उसमें यहाँ पर यह मेरा COVID केंदर, इस नाम से एक mobile application, मेरा COVID free COVID-19 testing centers in the state, इस state के अंदर कहां कहां COVID-19 free testing हो रही है, उसको locate करने के लिए particular, यहाँ पर यह application बनाया गया है, ठीक है, चली, question 39 की तरह बढ़ रहे है, education minister, जो है हमारे रमेश, पोक्रियाल निशंक, इन्होंने एक form किया है, has formed a task force, headed by whose purpose, headed by whose purpose it is to prepare a roadmap for imparting technical education in the mother tongue, ठीक है, तो यहाँ पर किसके chairmanship में हुआ है, केंदर शिक्षा मंतिर रमेश पोक्रियाल निशंक के ने मात्र भूप भाषा में, यानि technical education को mother language में प्रदान करने के लिए roadmap तयार किया है, किसके committee में, ठीक है, तो किसके उसमें secretary, higher education, इनके अंडर जियो basically आपर यह काम किया गया है, ठीक ह चलिए, तो education minister हमारे जो है, रमेश पोक्रियाल निशंक उन्होंने एक task force उन्होंने बनाया था, वो उसका काम था, एक roadmap बनाना, हम roadmap किस बात का, कि किस तरह से हम technical education को mother language में, mother tongue में impart कर सकें, इस task force को यहाँ पर head किया था, secretary higher education के, जिन्होंने will report, जो report करेंगे, इना month, एक मह को करने के लिए नहीं, mother tongue में अगर आप यह technical education देना चाते हैं, तो उसमें क्या-क्या चीज़े हो सकती है, इसकी report उख एक minimum दे देगे, ठीक है, question number 40 की तरह बढ़ना है, यह हमारा आखरी सवाल है, what is the approximate length of गंगा express वे, अब गंगा express प्रड़क्ट जो चलना है उत्तर चुरू हुआ है, from the district merit से, तू इलहाबाद प्रियागराज तक, ठीक है, जिसका नाम प्रियागराज हो गया है, ठीक है, तो यह जो approximate length है, 590 है, और कई सारे जिले इसमें cover होंगे, गंगा express में, जैसे की merit हो गया, फिर हो गया, हापड, बुलन शहर हो गया, अम्रोहा हो गय शाजहाँपुर, हर्दोई, ठीक है, अब देखे, उसके बगल से यहाँ पर राय बरेली, प्रतापगड और प्रियागराज, इस तरह से ही कटेगा, तो यह सारा जो है, हमारा current MCQs है, जो December के मन्त में न्यूज में था, आपको कोई अगर दिक्कत है, तो आप नीचे दिये